गुद्मॉर्णिंग चिल्ड्रेंड चलो आज हम सीखने वाले हैं थर्ड सेंडर के इन्फॉर्मेशन कम्मुनिकेशन टेक्नोलोजी बुक का सिक्स चैप्टर जिसका इधिंग इस इसके पहले हमनों सिक्स चैप्टर का दो यूनिट पढ़ लिया था आगे के और दो टो नेक्स्टी सविगाव फाइल नोटपेड राइट यह कुछ भी नोटपेड में बना रहे तो उसको सेव कैसा करना है वह बता जाए यहां पर ठीक है यह पड़ते हैं तो पर तो यह पहले हमनों पढ़ा था ठीक है यह ताइप 5 sentences about your hobby in the notepad application all right to save this document click on file and click on save इसके पहले हमनों options पढ़े थे राइट यह नोटपेड में क्या क्या option होते है उसमें file का option था जहां पर save का एक command का राइट यह क्लिक है click on the file and click on the save ठीक है the save as dialogue appears on the screen जब save पे आपक्लिक करोगे तो एक ऐसा ही dialogue box open होगा saving a file in notepad all right from the left pane select document right left pane कहां पर है यहां से आपको document सेलेक्ट करना पड़े गए document ठीक है yes ठीक है yes समझ में आ गया from the left pane select documents देखो वहां पर documents के सारा है यहां ठीक है document library all right यहां से हमने document पर click करोगे तो यहां पर आपको पूरा दिखिया ठीक है yes type my hobby next to file name अब देखो file name के सामने दिखा दिखाया है my file name के यहां पर my hobby यहां पर type करना आपको ठीक है yes and click on save यह save पर click करना आपको ठीक है yes the file is saved you will see the name of the document on the title bar ठीक है yes अब यहां पर जो title bar हमने देखा था पहले वह untitled के बदली यहां पर आएगा my hobby all right यहां में आ गया yes चलो आगे बढ़ते हैं yes यहां तक हम लोने पढ़ लिया अब देखते हैं कैसे आपके exit करना है notepad पर all right यहां पर लिखा हुआ 6.3 unit but it is actually 6.4 all right yes now exit कैसे करना है now that we know to open notepad let's also learn to close it all right close भी कैसे करना है file option पर click करना है एक दम नीची जाओगे आप तो हहां पर exit का है ठीक है वह ऐसी लिखा हुआ है यहां पर to exit notepad click on the file menu click on the exit and notepad will close see figure 6.9 समझ में आ गया यह यह बहुत ही simple chapter था मेरे हिसाब से आप इसको practice करें तो आपको अगर कुछ difficulty होता तो आप comment करें जरूर पूछिए all right हम लोग आपका जरूर लोग कर देंगे ठीक है यह अज कले इतना है इस अगले वीडियो तो तकले बबाइटेक क्या दोस्तों आपको यह सीरीज पसंद आया रहा है तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें चानल को बबाइटेक क्या